इस दौर में हमारे साथ है जहारखिन के वरिशनेता और सत्तार उड़दल के सचे तक श्री राधा कृष्ण किशोर जी राजनीती में इनका अपना अनुभव रहा है विधान सभा में एक लंबे समय से ये रिप्रेजेंट कर रहे हैं इस इलाके के हर समस्या को बहुत है से इन्होंने देखा है और उसके समाधान के लिए भी इन्होंने कोशिश भी की है कई बार सफलता भी मिली है कुछ समस्या है अभी जैसे अभी हम बात भी कर रहे थे वीडी राम साहब से उन्होंने कहा क्या आकांगशाएं बनी रहती है और आकांगशाएं बनी रहनी होनी तक रोजगार की संभावनाएं पैदा हो पाई हैं और पलायन कहां तक रुख पाया है उद्योगों की क्या इस्थिती है आज यही हम समझने की कोशिश करेंगे और राजमितिक दल से जुड़े हुए हैं तो राजमितिक सवाल भी होगा लेकिन पहले पांच साल का शासनकाल क जेंद्र में भी और जार्खन में भी एक दल की सरकार रही और जार्खन के गठन के बाद ये पहली बार ऐसा रहा कि एक मुख्यमंत्री अपना पांच साल का कारेकाल पूरा कर पाया और उस सरकार में सत्ता पक्ष के सचिता के तौर पर विधान सभाग में विधायक भी हैं सदस्य भी है राधा कृष्ण किशोर जी, पांच साल कैसा रहा, कितनी उम्मीदें पूरी हुई, कितनी समस्याओं का समाधान कर पाए पलामू में, अपने शेत्र में, राधा कृष्ण किशोर जी. पांच साल राज्य सरकार की उपलब्धी, एक जनपर्टी नी धी होने के नाते मेरी उपलब्धी, इसकी चर्चा बाद में मैं करूँगा, पहले कसिस परिबार के पर्टी मैं आभार व्यक्त करता हूँ, राश्टी असर पर कई कांकलेव को घर में बैठके सुना करते थे, एंडी टीवी, आस तक, देजभर के नेता, विविन राजनेतिक, दल के लोग, और बैठे बैठे मैं जब सुनता था तो मुझको लगता था कि ये असर कभी मुझको मिलेगा या नहीं मिलेगा, आज कसिस न जहां तक आपके टीवी के माधियम से प्रसारण हो रहा है, लोग हम सबों को देख रहे होंगे, मैं बड़ाई रोमांचित हूँ, मेरा रोम रोम पुलकित हो रहा है आज, कि एक रास्टी असर के कांकलेव पर जब उननेताओं को में देखता और सुनता था, और अच्छी बातों का अनुकरन करने का प्रयास करता था, आज आपके माधियम से राजनीत में नए आने वाले लोग, सारवजनिक जीवन में नए आने वाले लोग, हम सबों को सूरेंगे, और उसका अनुकरन करेंगे, इसलिए आपके पड़तियाभार, आपने पूछा, पांच वर्सो मैं स्री रगवर्दास जी के सरकार की कारिश संस्क्रिती पांच वर्स वो पूरा करने जा रहे हैं मैंने पहले भी सरकारों को देखा है और ये पांच वर्स भारते जन्ता पार्टी नेतितो वाली रगवर्दास की सरकार को भी मैंने देखा है देखिए एक सिस्वे बहुत गंबीता से और राजेनेतिक बातों से अलग हट करके कहना चाहता हूं देखिए किसी भी गौवर्मेंट मैंने प्राइरम में ही कहा था जब ये राजे अलग हुआ था 2000 बे तो मैंने कहा था कि अब एक ऐसे सरकार किया सकता है जिसके पास वीजन हो वीजन के साथ साथ उसके अंदर प्लाइनिंग भी हो और प्लाइनिंग कितने बढ़िया ढंग से इंप्लिमेंट हो रहा है ये तीनों चीज अगर किसी बढ़िया नेतितर करने वाले सरकार के पास हो तो मैं समाजता हूं कि बेहतर ही कारे हो सकेगा मैंने पहले देखा है जारखन अलग बना कोई वीजन नहीं था आपके पास एक financial year में जो आपका revenue collection था उसको किस sector में खर्च करना है priority आपकी क्या है और वो कि किसी सरकार ने इसे तैर नहीं किया कि वो irrigation sector पर खर्च करेंगे education पर priority होगा या health के उपर priority होगा मतलब परसाथ के तरह योजनाओं का या budget की रासी को वो चीट देते क्या achievement हुआ है इसका monitoring नहीं होता था इस government को मैंने देखा इस government ने पहली कोसिस ये की कि राजे के जरूवत के अनुसार हम अपने plan के save को size को बढ़ाएं और plan के size को जब हम बढ़ाते हैं योजना आकार जब हम बढ़ाते हैं तो उसके लिए पैसे किया वे सकता होगी जाहिर सी बात है हम भारत सरकार से कैसे पैसा लाएं जो central assistance की रासी है जिस पर राजे की हिस कैसे दारी है प्लस हम अपना revenue generation को कैसे तोनो और एक अच्छी बात यह रही कि भारत देश में भी भारती जनता पार्टी की सरकार अधनिये नरेंद्र मोदी जी और राज्य में भी भारती जनता पार्टी की सरकार का एक असर जिसे आज हम सब बोलते हैं कि double engine की सरकार तो ज राजसों भी ऐसा कि कहीं हम जनता पर अधीक कर ब्लाद करके हमने पैसे क्यूंगा ही नहीं की हमने taxes को की चोड़ी को रोका है हमने वैसे subjects पे tax को बढ़ाया जिससे public को कोई नुक्सार नहीं और government को राजसों की प्राप्ति भी अधीक होगी plan size बढ़ा हमारा revenue collection बढ़ा अब एक priority first किया गया कि किस sector में हमको अधीक काम कर रहा है अभी आप देखेंगे परधान मंती जी ने एक बात कही थी कि देश में मुंबई दिली ऐसे जगों के मजबूत होने से भारत मजबूत नहीं होगा भारत मजबूत तब होगा जब तक कि भारत के गाउं मजबूत नहीं होते हैं तब तक हिंदुस्तान मजबूत नहीं होगा और इसी दिरिश्टिकों से केद्र की सरकार और स्टेट गवर्वेंट आगे बहुती है देखे आप रूलर सेक्टर की बात करें तो दो हजार चौदर के पहले रोड सेक्टर में जो हमारा डेंसिटी था रास्टी आउसत के परिपेक्षब में चर्चा कर रहा हूं नेशनल हा किलोमीटर था मात्र स्टेट हाइवे की कमी थी रूलर रोड की कमी थी पांच वर्सों में एक बात कह सकता हूं कि लगभग आठ नौहजार कर रूपया स्रिफ इसी सेक्टर पर हुआ है और आज हमारा नेसनल हाइवे स्टेट हाइवे और रूलर रोड सेक्टर में जो हम ल क्रामों में मैं अपने कॉंसिच्वेंसी की बात अगर करूं तो लगभग साड़े पांसो करूर रूपय के लागत से रैसल हाइवे स्टेट हाइवे और ग्रामीन सरकों का निर्मान मेरे ये पांच वर्सों में काम चल रहा है तो ये सेक्टर में आगे बढ़ा है दूसरी सेंटर गवर्मेंट और स्टेट गवर्मेंट ने ये बड़ी अच्छी तरह से सोच रखी एक वीजन रखा कि हमारे सेबंटी टू एटी परसेंट जो विलेजर्स हैं ग्रामीन हैं वो डिपेंडेंट है एग्री कल्चर पर जब तक उन्हें एकनॉमिकली हम अपलिफ्ट न नहीं कर सकते हैं और इसी डिस्ट्रिकों से आप देखें मुख्यमंति किर्सी आसिरवाद योजना भारत सरकार की जो परधार मंत्री किर्सी सम्मानी योजना और एरिगेशन पर लोगों ने फोकस किया है आप देखेंगे कि जो पांच वर्सों का प्लैन है हमारा जो इसकी अर्थमे वस्था मजबूत नहीं हो सकती है और इसी कारण से पलामु की बात करें तो जिन जोई सदाबा बुटन डुबा ऐसी कई नदियां हैं जहां हमको जितने पुर्व की योजना हैं लेकिन वो इतनी जिरुसने वस्था में थी और उससे जो हमें सिचाई मिलनी चाहिए थी वो उसके जिरुनता के कारण नहीं मिलती थी सिर्फ हम लोगों ने केनाल को बक्का बना दिया तो अब उसका पानी रुपता नहीं है पानी केनाल के मादयम से खेट तक जाता है तो इस परकार की योजनाओं को हम लोगों ने मजबूत किया हमारी सरकार ने केस में चल रही है और आज भी हम गरीबी मिठाने की कई योजनाओं को चला रहे हैं बारसरकार मोदी जी के मैं विजन को बताता हूं रगवरदास जी के विजन को बताता हूं पहले क्या था गरीबों के लिए मुर्गी पालन इंद्रा आवास पहले भी बना करता था लेकि नरेंद्र मोदी जी ने कहा कि भाई हम ऐसा मकान क्यों बनाएंगे जीवन में पहला उसे अवसर मिला है वो मानो जीवन में आया है तो वो सान के साथ कहे ऐसा मकान बनाएंगे परधान मंत्री आवास के नाम पर कि वो गरीब सान से कह सकता है कि पलामों के धर्ती पर यह मका मेरा है ये पडिवर्तन की बात हुई कहां बनता था गैस पर खाना मुंबई राची पटना और दिली ऐसे सहरों में घरों पर गैस पर खाना बनता था और आज पलामों में गाउं में आप चले जाए वैसे उगरबाद प्रभावित पहाड़ दगरा अंतकला ऐसे काउं में चले जाए भंडरिया ऐसे गाउं में चले जाए आज हमारी माँ और बहन उस गैस पर खाना बना रही है और वो भी सांसे कह रही है कि विदाएक जी आपके घर में हिस्सरिफ गैस पर खाना नहीं बनता है हम गरीब हैं गाउं में रहते हैं यहां भी हम गैस पर खाना बना सोचाले का निर्मान देखें एक बहुत स्वास्त के सुरक्षा से भी जुड़ा हुआ मामला था हिंदुस्तान आजाद हो गया 65 वर्ष तक आजादी के हो गए मैंने कहा कि गरीबी उनुलन की कई उजदाएं चली कॉंगरेस सासन में रही 65 वर्ष तक आब बाद में पूछें तो मैं उसका भी उत्तर कर दूँगा लेकि देखें मैंने विजदन की बात कही है एक तो खुले आस्मान में हमारी मां बहन सभी लोग सौच के लिए जाते थे अब ये द्रिस्टी सामने आई कि एक तो स्वास से भी जुड़ा हुआ मामला है और दुसरे बहु बेटियों क पर्तिस्था से भी जुड़ा हुआ मामला है हिंदुस्तान आगे बढ़ा है विस्व में इसकी पहचान है और हिंदुस्तान के लोग गाउं में खुले आस्मान में सौच के ले जाए मोरी जी ने कहा कि नहीं साथ सौचा लेकर निर्मान होना चाहिए मैं बहुत संशे पे ये कहना चाहता हूँ कि आज जारखन सरकार भारत सरकार के सहयोग से डेवलप्मेंट के हर सेक्टर में प्रायरिटी तह करके ये सरकार ने गाउं के तस्वीर को बदलने का परियास किया है और ये बदला हूँ अब दिखाई पढ़ रहा है एक समय था कि उगरवादी संसाय है गाउं के नौजवानों को दिखभरमित करके उनको हजार दो हजार रुपया रोजगार दिया करते थे और आज गाउं का नौजवान है ये कह रहा है कि इस मोदी और रगवरदी के सरकार में हम उनके पास जाने के बजाए अपने कौसल को विक्सित करके हम अपना पन्सा के सामने हम नहीं जाएंगे, तो ये बदलाव हुआ है. ये सारी बातें आप ने कहीं बदलाव हुआ है, लोग मैसूस भी कर रहे होंगे और आप ने अपने शेत्र के लिए काम ही किया है. एक सिलिंडर दिया गया, जारकट की सरकार दूसरी सिलिंडर दे रही है, लेकिन सवाल यह है कि तीसरी सिलिंडर कहां से आएगी, उसके लिए वही कि उसके लिए कोई संभावना यहां पर पैदा हो रही है या की जा रही है कि तीसरा सिलिंडर वो अपने से खरीच सके. एक्जेक्ली बहुत अच्छा प्रसना अपने किया कई लोग कहते हैं कि साहब सरकार ने आपको भारा सरकार ने चुला दिया है और रगवर्दास दी के यह जो इसाथ हैं कि हमारे जहाथ को इतना अर्थिक रुफ से मजबूत करेंगे कि फिर अगले तिसरा चौथा सिलेंडर वो अपने पैर पर खड़े होकर आर्थिक रूप से इतना संपन होगा कि फिर वो गैस का सिलेंडर रिफिल करने के लिए सरकार की ओड़ टक टकी नहीं लगाएगा वो अपने पैर से रिफिल कर सकता है तो समानानता रूप से एक तरफ जब हम उन्हें एकोनॉमी डेवलप कर रहे हैं रूलर एरियास बे उसके माध्यम से वो लोग ससक्त होंगे और फिर आगे बढ़ेंगे रादा क्रिशन जी आपने ठीक हा कि जो डबल इंजिन की सरकार है उसका फाइदा जारखन के लोगों को मिल रहा है पलामों की स्थिति बहुत सुदरी इस बात से कहीं इनकार नहीं है कि आप रात को भी निडर होकर आप जा सकते हैं नाची लेकिन 5 साल का अपने उपदियां गिनाई है लेकिन फिर भी देर तो हुई इस बात को मान रहे हैं एक स्वाल आप से बहुत है कि 14 दिनों के लिए आप मंद्री बने थे एक तो चलिए उस वक्त सरकार नहीं बन पाई नहीं चल पाई 14 दिनों में आपने एक विजन शुरुआत की थी आपको मिला भी था जल संसाधन जो कि यहां के लिए भी एक बहुत बड़ी चुनाओत इक थी पेजल एम स्वास्ता मिला था तो उसका कितना मलाल है इस सरकार में भी बात आती रहती थी कि राधाकरिशन जी बस अब मंत्री बनने ही वाले हैं एक कोटा अभी भी खाली है नहीं बन पाया दोनों का कितना आपके पास कसा क्या मन की बात करूं और आप भी स्वामत होंगे और यह हमारे जो बुद्धी जीवी स्वरोता हैं या विविन समाज के छित्रों से लोग यहां बैठे हुए है यह हिर्दे की बात बहुत लोग ऐसा हैं जो कहते हैं जीवन में कि नहीं मुझे मंत्री बनने की कोई लालसा नहीं और अंदर अंदर कहीं यह बात रहती होगी कि मंत्री बन जाते तो बड़ा अच्छा रहता है मैं आपको उधारांत के साथ काना चाहता हूं मैं 25 वर्स के आयू में मैं च्छतरपूर पार्टन की जंता और पलाओं के अभीबाव को की पड़ती अभार वेक्ट करता हूं कि मैं 25 वर्स के आयू में वर्स 180 में विधायक बन गया था मैंने कभी कलपना नहीं की कभी सोचा भी नहीं कि मैं मंत्री बन जाओं उसके बाद संसदिये विश्यों का जानकारी रखने का भर सक पूरा परियास कि विश्य कैसे उठाये जाते है प्रसुकाल क्या होता है ध्यान मैं सिख रहा हूँ जब कभी मैं विधायक मना ये मेरा पांचवाट हर्वे मैंने आज तक कलपना नहीं की थे आप 2005 बे मैं भी कभी किसी को अप्रोच भी नहीं किया और मुझे भी ये उमीद नहीं थी कि मैं मंत्री बन जाओंगा मैं स्री अर्जुन मुना जी के पड़ती कि आज भी आभार वेक्त करता हूं बिदान सबाक का सत्र का अंतिन दिन था और उसमें रगवरदास जी फिनेंस मिनिस्टर थे ये नगर विकास के मंत्री थे जब सबासमाब थुई तो वो मेरे पास आये उन्होंने कहा कि राधा किसकिसोर जी आपके नाम से संबन इसू मैं एकितम आवाक हो गया कि राधा किसकिसोर और मिनिस्टर मैं गया मैंने सपद गरन में सामी पांस साथ दिन भी नहीं बीते होंगे कि मैंने अखवार में पढ़ा मैं एक रिवीव कर रहा था अपने डिपार्टमेंट का मान्गो में मैंने नितिस जी चुकि उस समय मैं ज श्री जलस्वर महतो और अमें सिंग मुंडा को मंत्री बनाने के लिए मैंने अनुसंसा की है राधा किसकिसोर कहां से मंत्री बने है यह अर्जुन मुंडा जी बताएंगे बास साब थी यानिकि जदियू का मैं विधायक था हमारे रास्टी अध्यक्ष मुंख्य मंत्री न इसलिए कर रहा हूं कि जैसे आपने कि मंत्री बनने की इक्षा तो मंत्री बनने की इक्षा कभी नहीं है एक जन परती निदी जन सहयोग से अपने लक्ष की होड़ आगे बढ़ता जाए तो मैं समझता हूं कि उसमें उसको काफी आत्मसंतुस्टी बेती है जो मुझे भी आत्म संतुस्टी मिली है पलामुक किधर्ती से चतरपूर पार्टर मिधान सभा के मरदाताओं के आसिरवाद से मैं पांच में टर्म का विधायक हूँ पांच बार उस शेतर से पर्टी दिजित्र करने का मौका मिला है इसी से मैं बहुत तो एक संदर्ब आ गया है एक संदर्ब आ गया हमें मौका भी है जिस तरीके से भी बीजेपी में शामिल होने की जो होड लग चुकी है क्या लगता है कि उससे आपके भी शेतर से एक पूरू सांसित मनोज भुईया ने मैं व्यक्ति का तुद पर कोई टिपनी नहीं करूँगा देखिए जब पार्टी काफी आगे बढ़ चुकी होती है आगे बढ़ने का मतलब लोगप्रियता एक बात तो मैं अभी कह सकता हूं जो चालीस वरसों का राजिनेतिंग अनुहों मेरे पास है कि आधनी नरेंद्र मोदी जी और रास्तिये हमारे अध्यक स्रीयमी साजी जिस तरह अब देखिए एक बाते आती है मैंने डेवलेप्मेंट की बात की डेवलेप्मेंट की बात जिस तरह से हुई आज इन दोनों के नेतित में भारती जनता पार्टी की लोगप्रियता कैसे बढ़ रही है पाकि सरकार के नेतितों में हमारे जाबाज सैनिक जाते हैं और जो हैसो यह स्ट्राइक करके लोड़ते हैं सरकार या वायू सेना लीडर्सिप किसका है लीडर्सिप किसका है अब जब आपने ये बात की कि सरकार और वायू सेना तो नहीं किसी को लेकर सर्व तहीं मैं इसमें मैं बीच में आपको रो करके याद दिलाता हूँ मैं याद दिलाता हूँ 1962 में जब चिन ने आकर्मन किया था और हमारे देश के सेना यद भी हम कमजोड सेना जरूर हमारे जो संसादन थे वो बड़ा विक था उस समय ने ने हिंदुस्तान आजाद हुआ लेकिन देश के परधान मंती ने कहा नो एटैक और आज हमारे परधान मंती बोलते है कि छेडोगे तो छोड़ेंगे नहीं ये फर्क है ये फर्क है उसके बाद मैं एक चीज़ मैं और ये कर रहा हूँ आपकी बात पूरी नहीं हुई कर जब चुनाओं का वक्त आता है तो लोग इस पार्टी से उस पार्टी उस पार्टी से उस पार्टी ये बात करते हैं लोग ये सुभावी के और समाने ता मैं जनता हूँ इस बात को कि ये समाने पर क्रिया है लेकिन अगर हम एकदम टाइम सर्वर है हम आपके नीतियों को मानते ही नहीं हम आपके विचारधारास एक दम दूर रहे हमारी कारिय संस्कृति पार्टी के पर्टी कोई भी पार्टी हो उसे मेल नहीं खा रही हो लेकिन अगर हम सिर्फ किसी पदपर पहुँचने के लिए विधायक और सांसत बनने के लिए अगर हम पार्टी बदल रहे तो ये अच्छी बात नहीं होगी और दूसरी बात राजनेतिक संगठन से भी हम यह अन्रोत करेंगे कि अगर कोई दागदार छवीका है यदि किसी के उपर करफशन के चार्जेज यदि कोई ऐसा व्यक्ति जो लोग सभाग के सदस्ता से इसलिए बरखास्त कर दिया गया है कि उसके उपर प्रस्द पूछने के एवज में पैसा लेने का मामला आता है तो ऐसे लोगों को किसी भी राज देती देखिए ये राइट टाइम है जब हम एंटी करफ्शन की बात करते हैं तो ऐसे राजनेतिक व्यक्तितों को राजनेतिक में परवेशन न हो यह निर्ने लेने का सही वक्त है ठीक है यही तो है कि चाल चरित रो लेकिन पार्टी में शामिल तो हो गए तो यहीं से हम करें और अपने से ही करें कोई कोश्चन हाँ मैं एकदम तैयार हूँ प्लीज लेकिन मेरा सवाल आप से है सांसर महुजे से ही तुझे पूशना था असा हो पाया कि कर नहीं पाया तो मेरा सवाल आप से है कि महिलाएं जो अनपन महिलाएं जो ग्रामिल महिलाएं हैं और जो पड़ीली की अर्द दिरजगार महिलाएं हैं उसके लिए आपके सरकार की क्या योजनाएं है क्या योजनाएं यो अद्व के शित्र में या अरोजगार के शित्र में आपने क्या सब्सक्राइब के पास बहुत समय नहीं होगा मेरी बड़ी दिल की इक्षा थी कि बहुत सारे विस्यों को मैं सेर करता है इस मंच के माध्यम से यह बहुत बड़ा प्लेटफार्म है जहां आप अपने बातों को रख सकते हैं या फिर हमारे वीवर्स भी हमसे पूछ सकते हैं देखिए कई योजदाएं हैं और सरकार सिर्फ योजनाओं पर काम ही नहीं करें सरकार की दिली इक्षा है कि जो नारी सकती है उसको कैसे मजबूत करें हम आप अगर गाओं में जाकर के देखिएगा तो जो हमारे सकी मंडल है सकी दीदी है जिस तरह से उनको स्ट्रॉंग किया जा रहा है और उनके माध्यम से वहां के अन्य महिलाएं जो सिक्षित नहीं है या जो आर्थिक रूप से बहुत कमजोर है उनको किस तरह विक्षित किया जा रहा है अगर सभी रहता तो एक एक विन्दुवार आपको मिता सक्ता था लेकिन मैं बताओ आँ आपको मेरे उठ्डियोग की बात कर रही है उठ्डियोग उठ्डियोग की क्या होगिए रेकिने han किनल ओदोगी करन की बात होगी हम महिलाओं के आर्थिक इस्तितिक की बारे में और उनको कैसे आर्थिक रूप से सुद्र किया जाए ये सकी दीदियों को मैंने देखा छतरपूर का एक गाउं है काला पहार और वहां पे उस गाउं की दीदियां बजार लगा रही है लोग परकार के कई काम लोग कर रही हैं और साफ्ताहिक बजार महां महिलाएं लगाती हैं और अपने द्वारा निर्मी तुतादित वस्तूओं का उस बजार में वो विक्रे करती है तो इस परकार से देखे एक जो अदोगी करन की बात हुई मैं चाहता हूं कि एक मिट मैं समय ज साल हमारे किसान सुखार का सा दंस धेलते रहें पलामों के बड़े लगू या सिमानत किसान सभी की दार्थिकी सिती बड़ी दैरी है एक तो उसको हमको आगे बढ़ाना है हमारी सरकार को आगे बढ़ाना है दूसरा नौजवान बड़ी के सामने जो बेरुजगारी की समस् उसको कैसे आगे बढ़ाए बहुत कहना बहुत लोग आते हैं इस परकार के मंच पे ये बोलेंगे कि हम ऐसे ओदोगी करन करेंगे वैसे ओदोगी करन करेंगे एक सी जो इस आफ डूइंग बीजनेस सर मैं प्रोफेसर अपने अविभाव को कहना चाहता हूं प्रोफेसर इस तरह व्यवस्था की है पूरे देश में एक और दो ऐसे राज हैं जो पहले अस्थान पर है इस अफ डूइंग बीजनेस में इस अफ डूइंग बीजनेस का पूरा अर्थ क्या हो सकता है मैंने क्या हो सकते है अगर कोई एक व्यक्ति लगाना चाहे कोई इंडस्स तो ए एक हम अपने उद्दमियों को इतना मजबूत कर दें ग्यान के माध्यम से कि तुम लाइम स्टोन से ये काम कर सकते हो, ग्रेफाइट से आप ये काम कर सकते हैं, इस पर आधारी तब लगा सकते हैं, तो सबसे पहले जरूत इस बात की है कि उद्दमियों को इस बात की जानकार और दूसरी बात ये मैं मानता हूँ कि फिर जो इंफ्रा स्ट्रक्चर चाहिए उनको लैंड चाहिए उनको पावर चाहिए उनको पानी चाहिए तो ये अब आपको असानी से मिल जाएगा लेकिन अब एक पलामू के गरीब नौजमान अगर चाहते हैं कि हम छोटा मोटा उद पलामू के जो वयवसाइक बैंक हैं जिस अनुपात में जो उनका सीडी रेसियो होना चाहिए एक क्रेडिट टिपोजिट रेसियो वह हमारे लोगों को वो रेसियो पे फाइनेंस लोग नहीं कर पाता है ये सीडी रेसियो हमारे पलामू जी लागा बड़ा कब है कई मंत्री हैं देश की हाँ उन्होंने निर्मला जी ने भी बहुत ये कहा और सक्ति के साथ कि अगर कोई रोजगार और जैसा कि रिजर बैंक आफ इंडिया का है कि जिस एरिया में जितनी रासी जमा है उसका 60% रासी लोन एडवांस के रूप में देना है तो हमारे मिनिस्टर ने भी कहा है कि बैंकों की अपनी भूमिका को निभाना पड़ेगा आपको लोन एडवांस का देना पड़ेगा ताकि नौजवानों की बेरोजगारी दूर हो इंडिस्स को हम इस्टैब्लिस कर सके बिलकुल यही बेवाकी है और यही इसी बेवाकी के लिए राध चैनल कि रोजगार हो है तो मेरा यह कहना था शार की आज मुख मंत्री भी हमारे Hills कांसर भी BJP के रहा कि और हम ऐस्टी मेर मोई बीजे पी के और हमारे परधान में बीजे पीके तो इससे अच्छा समीकरन के आओगा जो की इतनी कम रव्त कर कर मत चल रही है और रोजगार की बात कर रहे हैं मुझे नहीं लगता कि बहुत इसमें कोई समी करण होगा दूसरी चीज से रोजगार की है तो आज भी हमारे यहां की महिलाएं आज भी हमारे यहां के लोग दूसरे राज्यों में पेट भरने के लिए सर जाते हैं जो बहुत ही निंदिनिये भी से हैं यहां अगर हम Medical College की बात करते हैं इंजिनियरिंग की बात करते हैं तो कहां तक वो मतलब इमंदारी से इस बातों का हो गई आपकी बात आ गई मैं एक सिस बहुत गंबिलता से कहना चाहूंगा कि देखें गौर्मेंट के पास Planning है गौर्मेंट के लोग गाउं में रहें वहीं रोजगार कर सिर्जन करें बाहर नहीं जाएं सरकार के पास इतनी नौकरियां नहीं हैं इतने पद नहीं हैं कि सब को वहां पर रोजगार दिया जा सके इसलिए पूरा फोकस है कि रूलर एरियास के जो हमारे महिलाएं हैं या फिर अर्बन एरिया के भी या जो नौजवान है उनको कैसे रोजगार दिया जाए कैसे वो अपने पैर पर खड़े हों एक चीज़ मैं आपसे आगरा करूँगा कि इतनी बातों को करने के पहले आपके अंदर जो कौसल है उसको विकृसित करिये आप किस दिसा में काम करना चाहते हैं देखिए हम जनपर्टी निदिये हैं यहां हमारे किसी भी संगथन के लूग हों लेकिन ये हम जनपर्टी निदियों का दाई तो बनता है एक बार आप बढ़ जाईए अपने अंदर का जो कौसल है उसको विक्सित कर लीजिए और कहिए कि हमको ये काम करना है उसके बाद हमारी सरकार जनपर्टी निधी की जिमेवारी होगी कि हम आपका कदम आगे बढ़ाने में हम सहयोग देगे नहीं है तो राधा कृष्ण किशोर अपने ही स्वास्ति मंतरी को कहते हैं कि ये आपका दावा गलत है और ये है बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुडने के लिए और इस कॉन क्लिब में हमारी तरफ से एक उपहार और एक संदेश भी पेंट लगाओ और परियावरन बचाओ का ये संदेश और एक मोमेंटो हमारे कशिश परिवार की तरफ से इस कॉन क्लिब में आने के लिए बहुत-बहुत स्वागत